कभी जेडियू का तूटकर आठ जेडियू में विलय की खबर तो कभी ललन सिंका जेडियू से इस्तिफे की खबर आखिर नितीश कुमार की पार्टी में चल क्या रहा है नमस्कार मैं उरचा शिर्मा और आप देख रहे हैं बिहार तक बिहार में एक बार फिर से सियासी अलचल तेज हो गई इस बार खबर ये कि जेडियू को लेकर पार्टी के राश्ट्रिय अध्यक्ष राजीव रंजन और फो ललन सिंग जेडियू की राश्ट्रिय परिश्रत की बैटक से पहले इस्तिफा दे देंगे और तो और कहीं खबर ये है कि वो इस्तिफा दे चुके हैं अब आपको बता दे कि दिल्ली में जेडियू के राश्ट्रिय कारेकारनी की बैटक 29 दिसंबर को दिल्ली में होने जा रही है और इससे पहले पार्टी के राश्ट्रिय अध्यक्ष के इस्तिफे की खबर है खबर ये भी आ रही है कि ललन सिंग ने खुद ही मुख्यमंत्री नितीश कुमार से पार्टी के राश्ट्रिय अध्यक्ष से मुक्त किये जाने का आग्रह किया था लेकिन नितीश कुमार ने उनसे लोग सभाचनाव होने तक पद पर पने रहने को कहा था हलाकि ये खबर जब सामने आई तो जेडियो के वरिष्ट नेता और बिहार सरकार में मंत्री विजा चौधरी ने इससे निकार किया और ये कहा कि ऐसी कोई सूचना जेडियो को नहीं मिली है अब ये खबर क्यों उठ रही है और क्यों इसकी चर्चा हो रही है वो आपको बताते हैं दरसल मंगलवार को एक बार फेर ललन जिंग के जेडियो अध्यक्ष के पद से हटने की अटकलों ने जोर पकड़ लिया इस बार उन्हें हटाये जाने की अटकले नहीं बलकि खुद हटने की अटकले थी बताया गया कि नितीश कुमाल ललन सिंग के रवये से नाराज चल रहे हैं खास तोर से ललन की आरजेडी सुप्रीमो लालुक प्रसाद यादव और डिप्यूटि सियम तेजस वियादव से बढ़ती नजदी की नितीश की चिंता बढ़ार ही है खाबर ये भी मिल रही थी कि ललन सिंग 2024 का लोग सबाचनाव फिर से मुंगेर से लड़ना चाहते हैं और ये हो भी सकता है कि वो आरजेडी के टिकट पर चिनावी मैदान में उतरे और नितीश कुमार को ये खबर मिली कि ललन सिंग पिपक्षी गटबंदन के घटक दलों के साथ ठीक तरह से समनवय नहीं कर रहे हैं शायद यही वज़ा है कि दिल्ली में उन्हें कोई भी नई जिम्मेदारी एहम जिम्मेदारी नहीं जिसके बार से जेडियू में खटपट की खबर चल रहे थी और इसी बीच ये खबर पनपती है कि जेडियू के राश्ट्रिय अध्यक्ष ललन सिंग पार्टी से इस्तिफा दे देंगे अब इस खबर पर अंती मुहर जेडियू ने नहीं लगाई जेडियू ने इस बात का खंडन किया और ये कहा कि इसकी कोई भी सूचना नहीं मिली है लेकिन जिस तरीके से ये खबर सामने आई उसके बार से आप ये अटकले लगाई जा सकती है कि आने वाले वक्त में बिहार में एक बड़ा सियासी भूचाल जरूर देखने को मिलेगा आपको इस खबर के बार में क्या कुछ कहना है जो खबर सामने आ रही है कि जेडियू के राश्रिय अध्यक्ष ललन सिंग ने अपने पत से स्तिफा रे दिया है इसमें कितनी सच्चाई हो सकती है या फिर ये खबर ऐसे ही बस सुर्ख्या बट और रही है अपने कमेंट्स जरूर शेर कीजिए और बिहार की तमाम खबरों के लिए बने रहे हैं महार साथ और देखते रहे हैं बिहार तक